जय श्री कृष्णा स्टूडेंट, आज की जो वीडियो है वो आपकी chapter 6 की माय चाइल्डहुड, जो कि अब्दुल, अब्दुल कलाम के बारे में है, उसमें इनके बारे में बताया गया है। इस चैप्टर के अंदर आपके जो कैरेक्टर हैं, एक तो अब्दुल कलाम जिन जो खुद अपने बारे में बता रहे हैं, एक शिव सुब्रमण्यम जो कि उनके टीचर हैं, science teacher, and Ramanand Shastri जो कि उनके बेस्ट फ्रेंड हैं, और जमशुद्दीन जो कि उनके फादर हैं, और आशिमा जो कि इनकी मदर है। तो स्टोरी इनके बारे में ये बता रहे हैं, ये खुद बताते हैं कि मैं तात्कालीन मद्रास राज्य के द्वीपीय नगर रामेश्वर के मध्य मध्यवर्गीय तमिल परिवार में पैदा हुआ था और इनके पिता जिन्होंने केवल औपचारिक शिक्षा प्राप्त की है और उनके पास कोई ज़्यादा संपत्ति नहीं है वो, लेकिन वो जन्म से ही बुद्धिमान और सच्चे, सच्चे उदारता वाले व्यक्ति हैं। और उनकी माँ, उनकी माँ एक आदर्श संगिनी है और वो उनको प्रतिदिन वो कितने जनों को खाना खिलाती है, मतलब कि उनके घर के अलावा भी और भी वो बहुत सारे जनों को खाना खिलाती है, ऐसा वो कहते हैं। वो बताते हैं कि मुझे याद तो नहीं, लेकिन वो बहुत सारे जनों को खाना रोज़ खिलाती थी। वो अपने बारे में बताते हैं कि वो एक साधारण सी शक्ल वाले और ठिंगने से बालक थे जो एक सुंदर माता पिता से जन्मे थे और वो अपने पैतृक मकान में ही रहते थे जो कि काफ़ी पुराना था, लेकिन उनके पिता को सादगी बहुत पसंद थी, इसलिए वो, वो जो उनके पिता थे वो विलासिता से दूर से, लेकिन तो भी उनको जो सामान्य चीज़ें थी वो मिल जाती, भोजन, औषधि, वस्त्र, ये सब उन्हें उपलब्ध हो जाते थे। वो बताते हैं कि मेरा जो बचपन है वो बहुत अच्छा बीता है। उसके बाद में बताते हैं उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ गया था और उसके बाद में अ, कर, बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब होने के कारण इमली के जो बीज थे उनकी ज़्यादा डिमांड हो गई थी, तो वो इमली के बीज इकट्ठा करते थे और वो मस्जिद मार्ग के पास में पंसारी की दुकान थी, वहाँ पर वो, वो बेचा करते थे। इस तरह से एक बार उनके जो जियाजी थे उनके साथ में वो जियाजी जो थे उनको बहुत सारी कहानियाँ सुनाते थे और जी और वो उन कहानियों को अखबार की सुर्खियों में देखने की कोशिश करते थे। फिर उसके बाद में एक बार जब आपातकाल की स्थिति हो गई तो फिर जब गाड़ी स्टेशन पर रामेश्वरम में रुकती नहीं थी और गाड़ी नहीं रुकने की वजह से उनको जो अखबार की प्रॉब्लम होती थी और अखबार को कोई पकड़ने वाला चाहिए होता था। जब पहली बार उन्होंने अपने चचेरे भाई शमशुद्दीन के साथ में अपना उन्होंने पहला कार्य किया था और उससे उनको पहली कमाई हुई थी, जिसे वो बहुत ही गर्व महसूस करते हैं। अभी भी उसको सोचते हैं तो वो बहुत गर्व महसूस करते हैं, ऐसा वो लिखते हैं। उसके बाद में वो बताते हैं कि वो प्रत्येक बालक एक विशेष सामाजिक, आर्थिक व भावात्मक वातावरण में कुछ पैतृक जो अपने माता पिता से उन्हें प्राप्त होता है जन्म के समय तो वैसे ही वो बताते कि मुझे अपने पिता से ईमानदारी व आत्म अनुशासन प्राप्त हुआ और मेरी माता जी जो कि जिनका एक विश, विश्वास था, गहरा विश्वास था और बहुत दयालु थी। ये ये सब चीज़ें वो बताते हैं अपने कि मेरे ये तीन भाई, भाइयों को और बहनों को भी, बहन को भी ये प्राप्त हुआ था और उनके तीन घनिष्ठ मित्र थे। एक तो थे रामनाथ शास्त्री, अरविंद्र और शिव प्रकाशन। तो बताते कि ये जो तीनों मित्र थे वो अब जो है रामनाथ शास्त्री राम, जो रामेश्वर मंदिर में के पुजारी का बेटा था और
इसी तरह से रामनाथ शास्त्री वापस बाद में उनके पिता की तरह ही वो भी मंदिर में पुजारी बन गए और अरविंद्र जो उनके सेकंड दोस्त थे, वो तीर्थ यात्रा का काम संभालने लगे, तीर्थ यात्रा का प्रबंध करने लगे। और थर्ड दोस्त उनके शिव प्रकाशन थे, वो दक्षिण रेलवे में खान पान का ठेकेदार बन गए। इस तरह से उनके तीनों दोस्त बन गए। श्री सीतारमण कल्याण वार्षिक समारोह के दौरान उनका वो बताते हैं कि उनका जो पूरा परिवार जो है वो भगवान की मूर्तियों को विवाह स्थल तक ले जाने के लिए एक विशेष मंच वाली नाव का प्रबंध करता था। इस तरह से वो बताते हैं कि वो रात को बैठकर और रामायण और पैगंबर मोहम्मद साहब की जीवन की घटनाएँ सुन उनको सुनाई जाती थी, जो कि उनकी माता और उनकी दादी उनको सुनाती थी। इस तरह से वो बताते कि पाँचवीं कक्षा में उन्होंने नए अध्यापक आए उनकी कक्षा में और उनको टोपी पहना हुआ देखा तो उनको पता चला कि यार ये तो मुसलमान है। तो उनको पता चला ये मुसलमान है तो और उनके पास में देखा कि एक जनेऊधारी बैठा हुआ है, जो कि उनका दोस्त रामनाथ शास्त्री था। तो उन्होंने क्या करा कि उस लड़के को वो थोड़े से टीचर अलग टाइप के थे, उन्होंने बोला कि इस मुसलमान का लड़का लड़का ब्राह्मण के लड़के के साथ में नहीं रहना चाहिए। तो उन्होंने वो जो थे अब्दुल कलाम को पीछे बिठा दिया। तो जब वो पीछे गए, उस समय वो भी बहुत दुखी थे और उनका जो दोस्त था वो भी बहुत दुखी हुआ। और उनके जो दोस्त की जो शक्ल देखी, उन्होंने सूरत देखी, उससे वो हम बिल्कुल उनके ऊपर अमिट छाप छोड़ गई उनकी वो सूरत। और उसके बाद में जब उन्होंने घर पे जाकर अपने अपने माता पिता को ये बात बताई तो उन्होंने टीचर को बुलाया और टीचर को बहुत भला बुरा कहा और उनको कहा कि भी आपको इस तरह से बच्चों के बीच में सांप्रदायिक असहिष्णुता का जहर नहीं फैलाना चाहिए। और उन, फिर टीचर को भी इस चीज़ का अनुभव हुआ कि हाँ मैंने ये गलत किया। इस तरह से उनकी कहा वो उनके बारे में बताते हैं। इसके बाद में वो ये बताते हैं कि वहाँ पे वो छोटा सा गाँव था, एक समाज के रूप में, एक समूह के रूप में रहता था, अलगाव।
तरह से उनके एक साइंस के टीचर थे जो कि जिनका नाम शिव शिव सुब्रमण्यम अय्यर था। वो एक रूढ़िवादी ब्राह्मण थे, लेकिन वो इस तरह से ये जो सामाजिक अवरोध था इसको तोड़ना चाहते थे। वो उनको बहुत पसंद करते थे, अब्दुल कलाम को वो बहुत पसंद करते थे, उनके साथ घंटों बिताया करते थे। वो चाहते थे, वो टीचर चाहते थे कि ये एक उच्च शिक्षा प्राप्त करे और बड़े लोगों के बराबर बैठने के काबिल हो, इस तरह से वो चाहते थे। तो एक बार उन्होंने क्या करा, उनको घर पे बुलाया कि तुम मेरे घर पे खाना खाने आना। जब उनकी पत्नी ने देखा कि मुसलमान है और मुसलमान लड़का यदि मेरे किचन में आएगा तो मेरी जो रसोई होएगी वो अपवित्र हो जाएगी, तो वो खाना परोसने से इनकार करती थी। तब वो ना तो उनकी पत्नी को आहट पहुँचाते या उनको कुछ भी कहते हैं, ना उनको कुछ जाने के लिए कहते हैं, वो खुद उनको खाना परोसते अब्दुल कलाम को और उनके साथ में बैठकर, बगल में बैठकर खाना खा लेते हैं। ये उनकी पत्नी देखती रहती रसोई के दरवाजे से खड़ी खड़ी। फिर वो उनको बोलते कि तुम शनिवार के दिन वापस मेरे यहाँ पे खाना खाने आना। जब वो इस तरह से बोलते हैं तो वो एकदम हिचकिचा जाते हैं। वो बोलते कि तो बोले कि आज भी खाना मतलब उन्होंने नहीं पड़ा परोसा था और वापस वापस खाने पे बुला रहे, तो बोले नहीं आओ तुम वापस आना। तो फिर वो जब वापस आते हैं दूसरी बार, तब उनकी जो पत्नी होती है वो उनको अपनी अपनी रसोई में ले जाती है और अपने हाथों से खाना परोसती है। इस तरह से द्वितीय विश्व युद्ध भी ख़त्म हो चुका होता है और गांधी जी जब गांधी जी अपना एक अलग देश बनाने के लिए, भारत देश बनाने के लिए कहते हैं, उस समय वो बताते हैं कि वो भी अपनी शिक्षा कंप्लीट कर चुके होते हैं और वो बाहर जाना चाहते हैं अपनी शिक्षा के लिए। जब उनके माता पिता को वो बोलते हैं कि मैं बाहर जाना चाहता हूँ, तो उनके पिताजी सोचते हैं कि वो हिच कि तुम चले यहाँ, मतलब यहाँ से चले जाओगे या जो वो इस तरह से बोलते हैं कि अब्दुल मैं जानता हूँ कि तरक्की करने के लिए तुम्हें दूर जाना होगा। जिस तरह से समुद्र में अकेला बिना घोंसले के उड़कर सूर्य को पार नहीं कर सकता, मतलब समुद्री पक्षी सूर्य को पार नहीं कर सकता, उसी तरह से वो बताते हैं। फिर उनकी माँ जो होती है वो उनको कुछ पंक्तियाँ याद होती है खलील जिब्रान की, तो वो बताती है, उसमें कहा गया है कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे नहीं हैं, वे तो स्वयं अपनी जीवन की लालसा के पुत्र व पुत्री है। का मतलब वो बताते हैं कि वे तुम्हारे द्वारा आते हैं पर तुम्हारे पास से नहीं आते हैं। तुम उन्हें अपना प्यार दे सकते हो परंतु अपनी विचार नहीं दे सकते, क्योंकि उनके पास उनके विचार होते हैं। उनका कहने का मतलब ये था कि वो व्यक्ति अपने माता पिता से अधिक अपने जीवनगत लालसाओं के लिए प्रतिबद्ध होता है, मतलब वो अपनी जो जो भी इच्छा होती है उसको पूरा करता है। इस तरह से कहानी ख़त्म होती है। उसके क्वेश्चन भी बहुत इजी हैं। Thank you.